Hello friends, welcome to Ranjan institute. आज के इस lecture में gate 2001 के Fluid Mechanics के सारे क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करेंगे फ्रेंड्स, ठीक है। सो फर्स्ट क्वेश्चन हम ले लेते हैं, the power number for a stirred tank becomes constant at high Reynolds number. In this limit the variation of power input with impeller rotational speed n is proportional to. यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, हाई रेनॉल्ड्स नंबर दिया है, तो क्वेश्चन में ऑलरेडी हमें दे दिया है कि पावर नंबर कांस्टेंट है, जबकि अगर नहीं भी क्वेश्चन में गिवन होता, ठीक है, तो हमें ये वाला ग्राफ याद रखना चाहिए। उसमें क्या है, ये power number versus Reynold number का ग्राफ है। इस पे हाई रेनॉल्ड्स नंबर पे N P is equal to constant, power number constant हो जाता है, और लो रेनॉल्ड्स नंबर पे N P into R E constant रहता है, ठीक है। अच्छा, पावर नंबर कांस्टेंट है तो P by rho N power three D power five is constant. So यहाँ से आप बोल सकते हैं कि power is equal to C rho D power five N power three. So power is proportional to N power three, ठीक है। The operation of a rotameter is based on, तो यहाँ पे देखिए रोटामीटर मैंने ऑलरेडी ड्रॉ किया है। इसमें क्या है, फ्लूइड फ्लो करता है बॉटम से टॉप, ठीक है। तो यहाँ से फ्लूइड इन कर रहा है, यहाँ से आउट कर रहा है। ये जो क्रॉस सेक्शन एरिया है फ्रेंड्स रोटामीटर का, ये अपवर्ड डायरेक्शन में इंक्रीज करता है। देखिए, तो अगर हम फ्लो इंक्रीज कराएँगे तो ये जो नॉब है इस पोजीशन से इस पोजीशन तक चला जाता है। तो इस पोजीशन में देखिए जो फ्लूइड को फ्लो करने के लिए एरिया बचा है वो यहाँ से लेके इस गैप के बीच में है, ठीक है। तो यही एरिया बचता है जिसमें कि फ्लूइड फ्लो होगा। जबकि यहाँ पे देखिए जो वो एरिया है इस पॉइंट से इस पॉइंट तक, मतलब बड़े एरिया में फ्लूइड फ्लो कर सकता है, तो फ्लो एरिया बढ़ता है। तो वेरिएबल फ्लो एरिया के बेस पे हम ये रोटामीटर वर्क करता है, ठीक है। थर्ड है हमारा, applying a pressure drop across a capillary results in a volumetric flow rate Q under laminar flow condition. So laminar flow condition के लिए यहाँ पे हैगन पजोली इक्वेशन यूज करते हैं ना, प्रेशर ड्रॉप को, अ, फाइंड करने के लिए। Delta P is equal to thirty two mu V L by D square. The flow rate for the same pressure drop in a capillary of the same length but half radius. So सबसे पहले हम क्या करेंगे फ्रेंड्स कि जो यहाँ पे वॉल्यूम में दिया है ना, अरे, अ, सॉरी, वेलोसिटी में प्रेशर ड्रॉप दिया है ना, तो हम इसको फ्लो रेट में कन्वर्ट करेंगे। सो फ्लो रेट में कन्वर्ट करने के लिए क्रॉस सेक्शन एरिया से मल्टीप्लाई और डिवाइड कर देंगे। तो जो ये वी ए है ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, वो कन्वर्ट हो जाएगा फ्लो रेट में, म्यू एल क्यू। देखिए फ्लो रेट हो गया, और यहाँ पे एरिया को pi D square by four लिखा जा सकता है ना, तो ये D square pi D square by four हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे क्वेश्चन में दिया गया है कि प्रेशर ड्रॉप सेम है, लेंथ सेम है, और वेरी क्या कर रहा है, डायमीटर वेरी कर रहा है, ठीक है। तो हमें Q और D में रिलेशन निकालना पड़ेगा। सो यहाँ से देखिए pi by four D power four delta P is equal to thirty two mu L Q, ठीक है, ये हमें मिल गया। तो ये पूरा constant three thirty two mu L और pi by four D, pi by four constant और डेल्टा पी कांस्टेंट, इसका मतलब Q is proportional to D के पावर फोर, मतलब Q one by Q two को आप लिख सकते हैं D one by D two के पावर फोर। और इस बार हमारा रेडियस या डायमीटर हाफ कर दिया जाता है ना, यहाँ पे देखिए गिवन है। सो ये हो जाएगा टू के power four. So Q two will be Q one by sixteen. Fourth one, a Bingham fluid of viscosity mu 10 Pascal and yield stress 10 kilopascal is uh, sheared between flat parallel plates separated by distance 10 to the power minus three meter. देखिए यहाँ पे फ्लैट प्लेट है दो, उसके बीच में यहाँ पे बिंघम फ्लूइड रखा गया है, ठीक है, और उसके बीच का डिस्टेंस कितना है, टेन टू द पावर थ्री। अब क्या किया जाता है फ्रेंड्स कि जो अपर वाली प्लेट है उसको मूव कराया जाता है वन मीटर पर सेकेंड से, ठीक है। तो हमें शियर स्ट्रेस बना बताना है टॉप प्लेट पे। तो इस टाइप का जब भी पैरेलल प्लेट के बीच में फ्लो होता है वो किस टाइप का होता है, काउटी फ्लो होता है। तो काउटी फ्लो के लिए हमें जो वेलोसिटी प्रोफाइल क्या होता है, लीनियर होता है ना, आपको याद होना चाहिए, कुछ इस टाइप से होता है वेलोसिटी प्रोफाइल। मतलब यहाँ पे वेलोसिटी जीरो और टॉप पे वेलोसिटी मैक्सिमम, ठीक है। अब ये बिंघम प्लास्टिक है तो उसके लिए शियर स्ट्रेस का ये रिलेशन रहता है, जहाँ पे टाउ नॉट क्या है, टाउ नॉट है यील्ड स्ट्रेस, ठीक है। तो हम टाउ फाइंड आउट करना वॉल पे, तो tau is equal to tau naught ten thousand हो जाएगा ना, क्योंकि किलो पास्कल है। और म्यू कितना है, विस्कोसिटी टेन गिवन है। और ये D D V by D Y को हम क्या लिख सकते हैं, delta V by delta Y. क्यों? क्योंकि जो ये वेलोसिटी प्रोफाइल है वो लीनियर है, देखिए, इसीलिए हम D V by D Y को delta V by delta Y लिख सकते हैं, अदरवाइज हम नहीं लिख सकते। जैसे कि आपने देखा होगा सिलेंड्रिकल पाइप में ये लीनियर नहीं होता है, पैराबोलिक होता है, तो उस केस में हमें यहाँ पे delta V by delta Y नहीं लिख सकते, लेकिन हम यहाँ पे लिख सकते हैं, ठीक है। तो वेलोसिटी में चेंज कितना है फ्रेंड्स, टॉप पे है वन और बॉटम पे है जीरो, तो डेल्टा वाई ये हो गया, डेल्टा वी ये हो गया, और डेल्टा वाई कितना हो जाएगा, ten to the power minus three. So आपका stress on the top plate हो जाएगा ten thousand plus ten thousand, so ये हो जाएगा twenty thousand total. The energy required per unit mass to grind limestone particle from very large size to hundred micrometer is twelve point seven kilowatt per ton, ठीक है। And estimate using Bond's law of energy to grind the particle from very large to fifty micrometer. अच्छा, energy required to grind the particle using Bond's law हमारा क्या है, ये वाला इक्वेशन फाइंड होता है ना, P by M point three two six two W I. W I क्या है, वर्क इंडेक्स, और यहाँ पे one by root D F और one upon root D I, ठीक है, जहाँ पे डी एफ है diameter of particle after grinding and D I है डायमीटर ऑफ पार्टिकल इनिशियली, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए इनिशियली कह रहा है कि वेरी लार्ज साइज, ठीक है, वेरी लार्ज साइज का ये मतलब है कि डी आई जो हमें लेना है वो हम इन्फिनिटी ले लेंगे। तो जी डी आई जब हम इन्फिनिटी ले लेंगे तो ये टर्म क्या हो जाएगा, जीरो। तो सिंपली पी बाई एम आपका इस इक्वेशन से point three two six two W I by root डी एफ हो जाएगा, है ना। अच्छा, इसमें आपको यूनिट का भी इस इक्वेशन में ध्यान रखना होता है फ्रेंड्स। ये जो डायमीटर है इसको हमें एम एम में रखना है, ठीक है, ये I S unit में नहीं रहता है। और जो ये एनर्जी है उसको किलो वाट आवर में लिखना पड़ेगा, ठीक है, पावर। तो ऐसे में ये, इसको हम पावर को हम किलो वाट आवर और ये मास फ्लो रेट ये टन्स पर आवर में लिखते हैं, टन्स पर आवर। तो ये सारी यूनिट आपको ध्यान में रखना है। तो फर्स्ट केस के लिए अगर हम देखें 100 माइक्रोमीटर जब है तो power per unit mass flow rate for 100 micrometer ये हो जाएगा point three two six two W I upon root hundred into ten to the power minus three M M में हमने लिख दिया। अच्छा, ये कितना है, ये पावर कितना है, क्वेश्चन में हमें दिया गया है कितना, 12.7 kilo watt hour per ton. So ये 12.7 हो जाएगा। और सेकेंड में हमें कह रहा है कि जब ये 50 माइक्रोमीटर का करते हैं साइज फाइनल तो कितना पावर होगा, तो P by M for 50 will be similar to this 0.3262 W I upon root 50 into ten to the power minus three, ठीक है ना। अब इसको डिवाइड कर देंगे हम, तो जब डिवाइड करेंगे इन दोनों को 1 एंड 2 को, तो डब्ल्यू आई और ये सारे टर्म्स अपने आप कैंसिल आउट हो जाएंगे। So P by M 50 by 12.7 हो जाएगा रूट हंड्रेड बाई फिफ्टी, ठीक है। So P by M for 50 micrometer particles हो जाएगा root two into twelve point seven. So ये आ जाएगा आपका seventeen point nine six kilo watt hour per ton, ठीक है। सो ऑप्शन सी हमारा यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा फ्रेंड्स। सो इस क्वेश्चन में फ्रेंड्स एक right angled bend reducer, bend reducer क्या करता है फ्रेंड्स कि सबसे पहले उसमें एक बेंड है, ठीक है, ये बेंड देखिए एक पाइपलाइन सिस्टम में डाला जाता है, यहाँ पे ये राइट एंगल बेंड है इसलिए ये 90 डिग्री फ्लो को चेंज करता है, फ्लो के डायरेक्शन को 90 डिग्री चेंज करता है। उसके बाद रिड्यूसर क्यों बोलता है, क्योंकि जो इनलेट है उसका डायमीटर यहाँ पे ज़्यादा है और आउटलेट का रेडियस या डायमीटर कम है, तो ये फ्लो को क्या करता है, फ्लो एरिया को रिड्यूस करता है, इसके लिए इसको रिड्यूसर भी बोला गया है, ठीक है। उसके बाद इनलेट का डायमीटर पॉइंट एट दिया है, वेलोसिटी यहाँ पे we one है और प्रेशर पी वन है, और आउटलेट पे हमारा जो डायमीटर है वो पॉइंट फोर है, वेलोसिटी we to और प्रेशर पी टू है, ठीक है। अब फर्स्ट पार्ट में क्या पूछ, पूछा गया है हमसे, देखिए, find the pressure drop P one minus P two across the bend assuming negligible frictional loss, ठीक है। सो फ्रिक्शनल लॉस हमें इसमें नेग्लेक्ट करना है, तो हम प्रेशर डिफरेंस ये कैसे निकाल सकते हैं, by applying Bernoulli principle between point one and point two. लेकिन फ्रेंड्स बर्नौली प्रिंसिपल लगाने के लिए पॉइंट टू पे हमें वेलोसिटी पता होना चाहिए, तो ये जो वेलोसिटी है उसको कैलकुलेट करने के लिए हम कॉन्टिन्यूटी प्रिंसिपल अप्लाई करेंगे। सो कॉन्टिन्यूटी प्रिंसिपल अप्लाई करेंगे अगर, तो वो क्या है, ए पार्ट हम सॉल्व कर रहे हैं। So A one V one is equal to A two V two, ठीक है। अच्छा, एरिया किसके प्रोपोर्शनल होगा, डायमीटर के होल स्क्वायर के, तो डायमीटर का whole square V one is equal to diameter का होल स्क्वायर वी टू, ठीक है। अच्छा, अब ये सारी क्वांटिटी हमें पता है। डी वन कितना है, पॉइंट एट का whole square, V one one था, डी टू हमारा पॉइंट फोर का होल स्क्वायर और वी टू, सो यहाँ से वी टू आ गया फोर, सो यहाँ हम लिख देते हैं V two is equal to four, ठीक है। अच्छा, अब अप्लाई करेंगे Bernoulli principle, P one plus rho g Z one plus rho V one का whole square by two is equal to P two plus rho g Z two plus rho V two का होल स्क्वायर बाई टू, ठीक है ना। अच्छा, अब बात रही एलिवेशन की, तो यहाँ पे एलिवेशन जेड वन, यहाँ पे एलिवेशन जेड टू। क्वेश्चन में इस एलिवेशन का कहीं पे भी डिस्कशन नहीं किया गया है, तो आपको एलिवेशन को नेग्लेक्ट करना है, क्योंकि ये जनरली ये जो भी बेंड्स होते हैं वो बहुत ही छोटे स्मॉल साइज के होते हैं, तो वो हम नेग्लेक्ट कर सकते हैं। ये ऑब्वियसली ऑब्वियस भी है, आपने देखा भी होगा पाइपलाइन सिस्टम में। दूसरी चीज़ ये भी हो सकती है कि ये जो बेंड है वो हॉरिजॉन्टल प्लेन में हो, तो हॉरिजॉन्टल प्लेन में होगा तो एक ही एलिवेशन पे होगा, तो इसको हम रिमूव कर देते हैं। तो यहाँ से हमारा P one minus P two आ गया rho by two V two का whole square minus V one का होल स्क्वायर। अब ये रो कितना है गिवन है थाउजेंड, वाटर के लिए हम ये बैंड लगाए हुए हैं, तो thousand by two and V two is two, तो ये फोर माइनस सिक्सटीन ना, फोर का whole square sixteen minus one. So यहाँ से आ गया सेवन, सो ये seven five double zero pascal हो गया, ठीक है। तो ये हमारा P one minus P two आ गया। अब हम नेक्स्ट पार्ट सॉल्व करेंगे बी। तो बी को पढ़िए जरा, the actual pressure drop is P one minus P two is eight point two five kilo pascal. Find the fractional loss factor based on velocity V one. अच्छा, अब यह थोड़ा इंटरेस्टिंग प्रॉब्लम हो गया है। देखिए फर्स्ट पार्ट में हमें से ये कहा गया था कि फ्रिक्शन को आपको नेग्लेक्ट करना है। तो जब हमने फ्रिक्शन को नेग्लेक्ट करके नॉर्मल बर्नौली प्रिंसिपल लगाया तो हमारा 7.5 किलो पास्कल प्रेशर ड्रॉप आया। लेकिन सेकेंड पार्ट में कह रहा है कि अब हमारा जो प्रेशर ड्रॉप है यहाँ पे देखिए 8.25 किलो पास्कल है। इसका मतलब pressure drop due to friction, due to friction only कितना हो जाएगा, 8.25 माइनस 7.5 किलो पास्कल। सो ये हमारा आ जाएगा 7.750 किलो पास्कल। तो इतना प्रेशर ड्रॉप किसकी वजह से हुआ, सिर्फ और सिर्फ फ्रिक्शन की वजह से हुआ है, ठीक है। तो ये जो प्रेशर ड्रॉप है डेल्टा पी डैश जो कि फ्रिक्शन की वजह से है, वो फिटिंग्स के लिए क्या फॉर्मूला होता है, यहाँ पे एक फैक्टर रहता है के एफ, जिसको क्या बोलते हैं, लॉस फैक्टर, ठीक है। ये फिटिंग्स किसी भी टाइप का हो सकता है, वो जॉइंट हो सकता है, बेंट हो सकता है, डिफ्यूज, वो नोजल टाइप का हो सकता है, या फिर रेड्यूसर हो सकता है, ठीक है, या एक्सपेंडर हो सकता है, ठीक है। तो पाइपलाइन में जितने भी आपके फिटिंग्स यूज होते हैं वो किसी टाइप के भी फिटिंग यहाँ पे हो सकता है। तो ये के एफ हो गया फैक्टर। और ये किस, किसका फैक्टर होता है, काइनेटिक एनर्जी का। काइनेटिक एनर्जी लॉस कर जाती है फ्रिक्शन की वजह से, rho V square by two. और यहाँ पे क्वेश्चन में दिया है कि based on velocity V one, ठीक है। तो यहाँ पे जो वेलोसिटी हम रखेंगे वो वी वन रखेंगे, ठीक है। तो ये डेल्टा पी डैश कितना है, सेवन फिफ्टी पास्कल, किलो पास्कल था ना ये, तो ये सेवन फिफ्टी पास्कल। ये के एफ हमें फाइंड आउट करना है, और डेंसिटी थाउजेंड और V one one by two, ठीक है। सो यहाँ से के एफ हमारा कितना आ गया, one point five. So one point five times जो काइनेटिक एनर्जी का फ्रैक्शन, काइनेटिक एनर्जी है उसका 1.5 टाइम्स हमारा लॉस हो जाएगा फ्रिक्शन की वजह से, ठीक है। तो ये, अ, अच्छा क्वेश्चन था फ्रेंड्स, इसमें थोड़ी समझ की ज़रूरत थी।
ये लास्ट क्वेश्चन है friends, the volumetric flow rate during constant pressure filtration is, ये फॉर्मूला हमें यहाँ पे गिवन है। अगर नहीं भी दिया होता तब भी हमें ये देखिए D T by D V K C V plus one by Q naught इस फॉर्म में हमें याद कर, करते हैं ना, लेकिन ये D V by D T कर दिया तो आप कंफ्यूज ना होना, सेम ही है, ठीक है। तो फर्स्ट पार्ट अब हमें सॉल्व करना है, ठीक है। Integrate the above equation to obtain the relation between V and T. तो कांस्टेंट प्रेशर फिल्ट्रेशन में क्या है, रेट वेरी करता है, तो T बाई V आपको फाइंड आउट करने के लिए क्या करना पड़ेगा, इस इक्वेशन का इंटीग्रेशन करना पड़ेगा। वही इस फर्स्ट पार्ट में हमसे पूछा जा रहा है, तो ये पार्ट हम स्टार्ट करते हैं। तो चलिए T को एक साइड में रखेंगे और V को एक साइड में रखेंगे, तो dt is equal to हो जाएगा K C V plus one by Q naught D V, ठीक है। और इसको इंटीग्रेट करना है। इंटीग्रेट कहाँ से कहाँ तक करना है, जीरो टू टी तक। T is equal to zero पे वॉल्यूम ऑफ फिल्ट्रेट जीरो और, और किसी टाइम टी पे वॉल्यूम ऑफ फिल्ट्रेट we रहेगा। तो यहाँ से आपका टी आ गया कितना, K C V square by two, है ना, और plus one by Q naught into V simply, ठीक है। अब v से डिवाइड कर दीजिए तो ये हो जाएगा T by V is equal to K C by two V plus one by Q naught, ठीक है। ये फर्स्ट, अ, पार्ट हमारा आ गया, वी टी में रिलेशन हमें पता चल गया। सेकेंड पार्ट बी सॉल्व करिए, उसमें क्या पूछ रहा है, make a sketch of T by V versus V as from your results. तो टी बाई वी है और वी ये है, तो वाई एक्सिस पे हम टी बाई वी रखते हैं और एक्स एक्सिस पे वी रखेंगे। तो देखिए ये क्या हो जाएगा, एक स्ट्रेट लाइन का इक्वेशन है ना ये, y is equal to M X plus C. So जो इंटरसेप्ट है वाई एक्सिस पे वो हो जाएगा वन बाई क्यू नॉट, और जो स्लोप है, स्लोप इस इक्वेशन से देखिए वो हो जाएगा के सी बाई टू, ठीक है ना। तो हमारा सेकेंड पार्ट भी सॉल्व हो गया। अब थर्ड पार्ट में देखते हैं सी में, सी में देखिए, given that V is equal to 1 litre at T is equal to 41.3 second, V है हमारा 1 at T is equal to 41.3 three और V is equal to two at T is equal to one zero eight point three. Find K C. चलिए तो टीवी की वैल्यू हम इस इक्वेशन में पुट कर देंगे। तो पहले केस वाला रखेंगे तो हम टी कितना है forty one point three by V one है, तो ये K C by two V one हो गया, तो one by Q naught. Second में रखेंगे one zero eight point three by two और ये हो जाएगा के सी, वी यहाँ टू रखेंगे तो कैंसिल आउट हो जाएगा, plus one by Q naught. अब यहाँ पे ये दो इक्वेशन दो अननोन हैं, के सी और क्यू नॉट, तो इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करने पे हमें के सी फाइंड आउट कर सकते हैं। तो हमने जब सॉल्व किया तो के सी हमारा आ गया 25.7। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस तरीके से थर्ड पार्ट भी इस क्वेश्चन का सॉल्व हो गया। तो इंटरेस्टिंग क्वेश्चन था फ्रेंड्स ये, इसमें इंटीग्रेट करना पड़ रहा है फिल्ट्रेशन का जो इक्वेशन था। तो आज के lecture के लिए इतना ही फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट lecture में। Thanks for learning, good bye, take care.